आप किसी चीज़ को अस्तित्वमान तभी कह सकते हो जब वो कहीं ना कहीं खत्म होती हो। ये जो दीवार है, अगर ये कहीं खत्म ना हो तो फिर ये दीवार हो नहीं सकती। ये बात सुनने में अजीब लगेगी, पर गौर करिए। ये जो दीवार है, अगर ये कहीं खत्म ही ना होती हो तो फिर ये दीवार हो नहीं सकती। फिर आप उसका अनुभव ही नहीं कर पाओगे। किसी भी चीज़ का अनुभव करने के लिए ज़रूरी है कि उसका अंत आता हो। जिस चीज़ का कोई अंत नहीं आता, उसका कोई अनुभव नहीं हो सकता। हम्म? तो फिर हम कह रहे हैं कि वो जो परमात्मा है, जो सत्य है, उसको ना ऊपर से पकड़ा जा सकता है, ना दाएँ बाएँ से, ना इधर से नीचे से, ना बीच से। सीधे सीधे ये समझ लो कि फिर वो दीवार जैसा है ही नहीं। हम जब कहते हैं कोई चीज़ है, अस्ति, उसका अस्तित्व है तो वास्तव में हम उन्हीं चीज़ों की बात कर रहे हैं जिनका अस्तित्व इंद्रियों के लिए है। दीवार का अस्तित्व है, क्योंकि दीवार इंद्रियों के अनुभव में आती है। जिस अर्थ में दीवार अस्तित्वमान होती है, सत्य अस्तित्वमान नहीं है। तो फिर हम कहते हैं सत्य कोई वस्तु नहीं होता, वस्तुओं का ही वस्तुगत अस्तित्व होता है। सत्य का कोई अस्तित्व नहीं है, माने सत्य का कोई वस्तुगत अस्तित्व होता ही नहीं। लेकिन आम कल्पना में, आम धारणा में ये बात खूब छाई हुई है कि सच भी कुछ होता होगा, मुक्ति भी कुछ होती होगी। यहीं पे सारी गड़बड़ हो जाती है। समझाने वालों ने बार बार कहा कि भले ही हम उनका नाम ले रहे हैं, पर वो कोई चीज़ें नहीं है। हम्म? सत्य, मुक्ति, प्रेम, आनंद, सरलता, ये कोई चीज़ें नहीं होती। उन्होंने खूब कहा, पर हमारी कल्पना बड़ी निरंकुश है, वो मानती ही नहीं। हम उनकी भी बात ऐसे ही कर लेते हैं जैसे कि वो चीज़ें हों, जैसे वो कोई वस्तुएँ हों। उनके बारे में भी हम ऐसे ही कह देते हैं कि सत्य है ना, सत्य तक पहुंचना है ना। सत्य ना हुआ ऐसे कोई शिवा ढाबा हो गया कि वहां तक पहुंचना है गाड़ी लेकर के। समझ में आ रही है बात? वो है नहीं, क्योंकि वही चीज हो सकती है जो कहीं पर समाप्त होती है, उसका कोई अंत आता हो। जैसे दीवार हो सकती है क्योंकि इसका अंत आता है, सत्य का अंत नहीं आता, वो है नहीं, इसीलिए उस तक वैसे नहीं पहुंचा जा सकता जैसे शिवा ढाबा तक पहुंचा जाता है। समझ में आ रही बात? पर मुक्ति का रास्ता बताएं आचार्य जी, मुक्ति की विधियां बताएं आचार्य जी। अरे दीवार बनाने की भी विधि हो सकती है, दीवार गिराने की भी विधि हो सकती है। दीवार बनाने की क्या विधि है? मिस्त्री लगाओ, मजदूर लगाओ, पैसे दे दो, सीमेंट लाओ, बालू लाओ, ईंट करो, चिनाई करो, प्लास्टर करो, दीवार बन गई, विधि थी। कोई और विधि भी हो सकती है, जापानी मशीन बनाओ, वो प्री फैब्रिकेटेड दीवार लाएगी, वो दीवार आई, वो दीवार यहाँ पे खड़ी कर दी, दूसरी विधि हो गई। विधियां किन पर उपयुक्त हो सकती हैं? वस्तुओं पर। गिराने की भी विधि हो सकती है, गिराने की एक विधि हो सकती है, बम लगा दो, एक विधि हो सकती है, इस पे हाथी छोड़ दो, पता नहीं कैसी कैसी विधियां हो सकती हैं। पर वो जितनी भी विधियां हैं वो सारी विधियां किस पर उपयुक्त होंगी? वस्तुओं पर। अब आप कहते हो मुक्ति की विधि बताइए, मुक्ति की विधि कहां से बता दें? मुक्ति दीवाल है, मुक्ति आलू बुखारा है, मुक्ति क्या है? ऊंट है। विधि क्या बताएं तुमको?
पर मुक्ति की विधियाँ मांगी भी जा रही हैं और दी भी जा रही हैं। बाजार में खूब बिक रही हैं। देखो, ध्यान की विधि है, मुक्ति की विधि है, सत्य की विधि है, इसकी विधि है, प्रेम की विधियाँ भी चल रही हैं। नहीं हो सकता, क्योंकि विधि का संबंध हमेशा किससे होता है? वस्तु से होता है। वस्तु हमेशा सीमित होती है, समझ रहे? और किसी चीज पर विधि लगाने का यह भी मतलब होता है कि तुमने उसको अपने अहंकार के नीचे कर दिया। अगर तुम दीवार पर अपनी विधि लगा सकते हो तो दीवार बड़ी कि तुम? अगर दीवार पर तुम विधि चला सकते हो तो दीवार बड़ी कि तुम? तुम। अब तुमने अगर सत्य पर भी विधि चला दी तो सत्य बड़ा कि तुम? पर देखो, हमारा मानना यह है कि नहीं, ध्यान की भी विधि हो सकती है। नहीं, नहीं हो सकती। कोई तरकीब बताइए कि मन शांत हो जाए। अरे तरकीब लगा लगा के ही तो तुम अशांत हुए हो, पर होश नहीं आ रहा, वो अभी भी तरकीब मांग रहे हैं। हम्म, समझ में आ रही बात? जिसका नाम महदयश है, महदयश माने जो बड़े से बड़ा है, बड़ी चीज की बड़ी कीर्ति होती है, वो बड़े से बड़ा है, उसकी इतनी ज्यादा कीर्ति है, है या होनी चाहिए, कम से कम उनकी नजरों में है जो होशमंद है, जिन्हें बात समझ में आती है, उनकी दृष्टि में वो सर्वोच्च है, प्रशंसनीय है, वो उसकी स्तुति करते हैं, उसकी वंदना करते हैं, उसे महदयश बोलते हैं। और बाकी जो मूर्ख हैं वो काहे को उसका नाम लें, ध्यान धरें, कुछ नहीं उन्हें मतलब है। तो उसका नाम महदयश है और उसकी कोई प्रतिमा नहीं हो सकती। प्रतिम शब्द का अर्थ होता है बराबरी, प्रतिम माने बराबरी, प्रति माने वैसा ही, समझ रहे हो? प्रति माने वैसा ही, प्रतिम माने बराबरी वाला। जब आप किसी चीज की कोई नकल निकालते हो तो उसे बोलते हो मैंने इसकी क्या निकाल ली, एक प्रति निकाल ली, हम्म, तो प्रतिलिपि भी बोल देते हो, फिर फोटोकॉपी कह रहे हैं तो ठीक है। तो अप्रतिम है वो, अप्रतिम है, उसके जैसा कोई नहीं हो सकता। और ये बहुत खूब उद्धृत शब्द हैं श्वेताश्वतर के, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उसकी कोई उपमा नहीं हो सकती, उसकी कोई छवि नहीं हो सकती, हम्म, उसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता और उसकी कोई मूर्ति नहीं बनाई जा सकती, क्योंकि मूर्ति कैसी होती है? सीमित होती है, और वो क्या है? असीमित है। सत्य की मूर्ति नहीं हो सकती। हाँ, तुम देवी देवताओं की मूर्तियाँ बना लो, उसमें कोई दिक्कत नहीं, अवतारों की बना लो, क्योंकि अवतार तो पुरुष थे, व्यक्ति थे, व्यक्तियों की तो मूर्ति बन ही सकती है, सत्य की कोई मूर्ति नहीं हो सकती, ब्रह्म की कोई मूर्ति नहीं हो सकती। तो मूर्तियाँ ठीक है, भली बात, तुम्हें कुछ लोगों ने प्रेरणा दी, तो उनकी मूर्तियाँ बना लो, पर किसी भी मूर्ति को, किसी भी प्रतिमा को सत्य मत मान लेना। इसी तरीके से शब्दों में तुम उपमा देते हो, ठीक है, तुम्हें सत्य के गीत गाने हैं, तुम गा लो। हम्म लेकिन ये मत समझ लेना कि तुम्हारे गीतों में सत्य समा गया है। तुमने सत्य की महानता में, सत्य की सेवा के में, सत्य के सम्मुख अपने गीत अर्पित किए हैं। इसका ये नहीं मतलब कि तुम्हारे गीतों में सत्य समा गया है। समझ में आ रही बात? तुम जाकर के किसी को लड्डू भेंट करो तो इसका मतलब ये थोड़ी कि तुमने इसको लड्डू भेंट की, वो लड्डुओं में घुस गया। ऐसा हो सकता है क्या? तो वैसे ही तुमने अगर मुक्ति को गीत भेंट किए तो मुक्ति गीत में थोड़ी घुसी हुई है। माने शब्दों में सत्य नहीं समा सकता। अधिक से अधिक शब्दों द्वारा सत्य का तुम अपनी दृष्टि से कुछ अलंकार कर देते हो। हम्म? तुम कुछ साज सज्जा कर देते हो, तुम कुछ रोशनी कर देते हो, धूमधाम कर लेते हो, ठीक है? लेकिन वो धूमधाम कहीं से भी सच को छू नहीं पाती। वो ऐसी सी ही बात होगी जैसे सूरज को कोई दिया दिखा रहा हो। तुम अपनी दृष्टि से तो बड़ा काम कर रहे हो कि मैंने दिया जलाया और देखो मैं आपको दिया अर्पित कर रहा हूँ, पर किसको दिया अर्पित कर रहे हो? इसी तरीके से जब तुम सत्य की प्रशंसा में कुछ कहते हो तो तुम महद यश की प्रशंसा में कुछ कह रहे हो जो इतना बड़ा इतना बड़ा है, उसकी तुम तारीफ कर कैसे ले रहे हो? वास्तव में उसकी प्रशंसा करना, उसकी स्तुति करना, स्तवन करना, ये एक तरह का बचपना है। और अगर इसको ज़्यादा कड़ी दृष्टि से देखा जाए तो ये एक तरह से अपमान भी हो गया। ऐसे समझ लो कि कोई भारत रत्न है और तुम उसको बोल दो ये आ रहे हैं ना, ये पद्मश्री है, तो तुमने उसको सम्मान दिया, अपमान कर दिया है। तो ऐसा ही है, तुम जब सत्य को कहते हो सत्य महान है, तो तुमने भारत रत्न को क्या बोल दिया है? पद्मश्री। ये गड़बड़ कर दी ना। भारत रत्न को तो तुम फिर भी भारत रत्न बोल सकते हो तो अपमान नहीं होगा, पर सत्य की जो महिमा है वो तो इतनी ऊंची है कि तुम उसके लिए सही शब्द कभी निकाल ही नहीं सकते। भारत रत्न भी बहुत छोटा शब्द है। तो तुम जिन भी शब्दों का उपयोग कर रहे हो वो शब्द अनुपयुक्त है, अपर्याप्त है, नकाफी है। लेकिन कोई बात नहीं, अब तुम उतना ही कर सकते, तुमने कर लिया, आरती कर ली, प्रार्थना कर ली, कोई बात नहीं। लेकिन ये कभी मत सोचना कि तुम आरती या प्रार्थना में जो कुछ भी बोल रहे हो उसमें सत्य समा गया है। समझ में आ रही बात? यहां तक कि उपनिषदों के श्लोकों में भी सत्य समा नहीं गया, सत्य यहां भी नहीं समा गया। ये अधिक से अधिक क्या करते हैं, ये थोड़ा सहारा देते हैं, कुछ इशारा कर दिया। हम्म, ये ऐसे से हैं जैसे जैसे चित्र भर हो, चित्र असली चीज़ तो नहीं होता ना, पर चित्र से तुम्हें कुछ मदद मिल सकती है किसी को पहचानने में। ये जैसे नक्शा हो, नक्शा मंजिल तो नहीं होता ना, पर मंजिल तक पहुँचने में मदद दे सकता है। तो ऐसे हैं उपनिषद। उपनिषदों में भी सत्य समा नहीं गया। भले ही हम कहते हैं कि वो सत्य से आ रहे हैं, सत्य से आ रहे हैं, लेकिन कोई ये सोचे कि ये जो ये जो अभी श्लोक है इसी में सत्य समा गया है ना। सत्य तक तो तुम सिर्फ़ अपनी बलि देकर ही पहुँच सकते हो। वो निर्णय अगर तुमने नहीं करा है तो उपनिषद भी तुम्हारी सहायता नहीं कर सकते। उपनिषद तुम्हें अधिक से अधिक बता सकते हैं कि तुम्हें अपना विसर्जन करना होगा, पर तुम वो विसर्जन करने को तैयार नहीं तो अब उपनिषद तुम्हारी क्या सहायता करेंगे? समझ में आ रही है बात? हम्म। एक इसमें और जुड़ा हुआ मुद्दा है, उसकी बराबरी करने वाला कोई नहीं है, वो अतुल्य है। वो क्या है? अतुल्य है, माने बराबरी पे भी उसकी किसी को मत रख देना। और बड़ा अंधेर तब उससे ऊपर ही किसी को रख देते हैं।
अंधेर तब होता जब उससे ऊपर ही किसी को रख।
हम्म, कि अरे वो अब कोई बातचीत हो रही है जहाँ पे कुछ सात्विक चर्चा होगी, वहाँ तक कौन जाए, उससे ज़्यादा ज़रूरी कोई दूसरा काम है। तुमने क्या करा? ये तो छोड़ दो कि तुमने सत्य को अतुल्य माना, तुमने तो सत्य को तुलनात्मक रूप से नीचा भी बना दिया, तुमने किसी और चीज को ऊँचा रख दिया। नहीं करते हम ऐसा? कहा गया कि चलिए आज सत्र में आना है, उससे पहले उपनिषद का पाठ करके आना है। उपनिषद का पाठ कैसे करें? वो बंटू भैया का फोन आ गया, बंटू भैया बता रहे हैं कि कैसे उन्हें पेचिश लगी हुई है और कौन-कौन सी दवाइयाँ ले रहे हैं। फिर क्या फ़ायदा यहाँ आकर के पढ़ रहे हो न तस्य प्रतिमा अस्ति। हम्म, यहाँ आके पढ़ रहे हो कि उससे ऊँचा कोई नहीं है, और दिन भर बंटू भैया को तुमने उपनिषदों के ऊपर बैठा रखा था, कोई फ़ायदा है?
ज्ञान तो बहुत अच्छा लगता है सुनने में, लेकिन जैसे चेंज, ये चेंज इतना इमीडिएट पॉसिबल भी नहीं है और हो भी नहीं सकता।
हाँ, मैं जिम गया था आज, बड़ा अच्छा लग रहा था। एक से एक पहलवान थे, वो ऐसे ऐसे वर्जिश कर रहे थे, मैं उनको ऐसे बैठ के देख रहा था। मुझमें क्या चेंज आएगा? हालाँकि सारी स्थितियाँ मौजूद हैं, सारी सामग्री मौजूद है जिनसे बदलाव आ सकता है। हम्म, जगह भी है, उपकरण भी हैं, कहते हैं ना, माहौल भी है, रिवाज भी है, सब कुछ है। पर आप वहाँ बैठ के देखें कि आह देखो क्या खूबसूरत इसके बाजू है, शाबाश। और उस वाले को देखो, उसकी पीठ कितनी चौड़ी है। उससे क्या हो जाएगा? करना तो खुद ही पड़ेगा ना, उसका कोई विकल्प नहीं है, कोई भी विकल्प नहीं है।
शरीर तक नहीं घटता बिना मेहनत करे, अहंकार कैसे घट जाएगा? वो तो बड़ी सूक्ष्म चीज है। मेहनत कौन करे? हम्म? अंतर है। अगर सही से सुना है अभी सब कुछ, हम्म? तो मेहनत कष्टदायी नहीं लगेगी, ठीक है। शारीरिक कष्ट और मानसिक कष्ट में अंतर होता है ना। शरीर पर चोट अगर पड़ेगी तो उस से पीड़ा उठेगी उठेगी, पर मन पर चोट पड़ रही है तो ज़रूरी नहीं है कि उससे अनुभव पीड़ा का ही हो। अगर बात समझ में आ गई है तो फिर वो चोट आनंद भी दे सकती है। शरीर पर पड़ी चोट सिर्फ पीड़ा ही देगी, फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन हैं। शरीर पर चोट पड़ी है तो पीड़ा ही होगी, लेकिन मन पर अगर चोट पड़ रही है तो आनंद भी मिल सकता है। तो जिस मेहनत की मैं बात कर रहा हूं वो मेहनत ज़रूरी नहीं है कि कष्ट साध्य ही हो, वो आनंदप्रद भी हो सकती है कि मेहनत तो कर रहे हैं पर बड़ा आनंद है, कुछ टूट रहा है भीतर लेकिन बुरा नहीं लग रहा, अच्छा लग रहा है, लगता है। मालिश होती है कभी तो वो चटकाता नहीं उंगलियां कभी, कुछ टूटता सा ही तो है, ज़रूरी है बुरा ही लगे। तो वैसे ही अहंकार को थोड़ा चटकाइए, अच्छा लगेगा। वो एक तनाव ही है। उंगलियां जब चटकती हैं तो अच्छा क्यों लगता है? क्योंकि उनमें एक तनाव बैठा था, जब चटकाया गया तो तनाव घटता है। वैसे ही अहंकार भी एक तनाव है, उसको तोड़िए, उसको अच्छा लगेगा।
बस यही लग रहा है कि जितना बोल रहे हैं बस शब्दों में ही बातें कर रहे हैं। तो मैं कुछ मैं एक्सप्लेन भी नहीं कर पा रहा उस चीज़ को अभी।
शब्द इतनी हल्की चीज़ भी नहीं होते। कोई गाली देता है तो बिफर क्यों जाते हो? शब्द ही तो है। हम शब्दों से ही बहुत दुख पाते हैं और दुख काटने का तरीका भी शब्द हो सकते हैं। दिन भर रोज़ाना जिन शब्दों में उलझे रहते हो, उनको तो कभी नहीं कहते कि शब्द ही तो हैं। और अब जब यहाँ पर कुछ अलग तरीके के शब्दों से रूबरू हो रहे हो तो कह रहे हो शब्द ही तो हैं, शब्द कौन सुने अब? ये क्या चाल है? हम्म? यहाँ के जो शब्द हैं वो सिर्फ़ शब्द हैं। और यहाँ से बाहर निकल के फिर जो शब्द होंगे उनको गंभीरता से क्यों लेते हो? एक वीडियो चला करता था टिकटॉक पे। हम्म? कि दो तीन लोग होते हैं, वो एक को मारने जाते हैं। वो मारने जाते हैं, आस्तीन वगैरह चढ़ा करके कहते हैं, मारेंगे मारेंगे। जब उसको मारने जाते हैं तो अचानक देखते हैं कि उसके पीछे पंद्रह बीस पहलवान खड़े हुए हैं। तो ये नाचना शुरू कर देते हैं तीनों। आप लोगों के सवाल ऐसे ही हैं। जब वो देख लेते हैं कि सामने पहलवान बैठा हुआ है तो वो नाचना शुरू कर देते हैं ताकि पीटे ना जाए। इसका मतलब ये नहीं है कि उनकी नीयत बदल गई है। इसका मतलब ये है कि तुम्हें धोखा दे रहे हैं। ये जो कह रहे हो ना कि अब सवाल बचे ही नहीं, वो बचे हैं, बस सामने पहलवान देख करके उन्होंने नाचना शुरू कर दिया है। पहलवान जैसे ही हटेगा वो क्या करेंगे फिर से? हाँ। तो ये बहुत पुराना धोखा है कि आचार्य जी आपके सामने आके तो सवाल बचते ही नहीं है। जी हाँ, सवाल बचते ही नहीं। सवाल बस समझ जाते हैं कि अभी अगर सामने आ गए तो पीट दिए जाएँगे। तो कहते हैं अभी हम सामने आए ही क्यों, यही तो जगह है जहाँ सामने नहीं आना चाहिए। तो बड़ा बढ़िया था वो टिकटॉक वाला वीडियो। तीन जा रहे हैं ऐसे और मार देंगे मार देंगे, और फिर जो नाचना शुरू करते हैं वो।